Hello students, आप देख रहे हैं IBPS Guruji और आज हम सॉल्व करने वाले हैं Approximation जो पूछे गए थे IBPS PO 2016 के Mains Examination में। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले हमने Simplification के सेशन किए हैं, अगर आपने वो मिस किए हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके वो देख सकते हो। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे पास सवाल है thirty five point ninety nine under root question mark plus thirty two point double zero thirty two under root question mark is equal to sixty eight divided by ten point nine nine eight into question mark. तो हम क्या करेंगे, क्वेश्चन मार्क को कंसिडर करेंगे रूट एक्स। तो थर्टी फाइव पॉइंट नाइन्टी नाइन को हम कंसिडर कर लेंगे thirty six under root x plus thirty two point zero zero thirty two को हम कंसिडर करेंगे thirty two under root x is equals to sixty eight को सिक्सटी एट ही रखेंगे और divided by ten point nine nine eight को कर देंगे इलेवन इंटू को क्वेश्चन मार्क को एक्स कंसिडर कर लेंगे। ठीक है, अब इन दोनों का root x root x same है तो हम इन दोनों का एडिशन कर सकते हैं, ऐसा ही रूल है। तो हम thirty six plus thirty two करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटी एट रूट एक्स। ठीक है, अब सिक्सटी एट सामने सेम रहेगा और डिवाइडेड बाई इलेवन रहेगा। अब x को मैं कंसिडर कर सकता हूँ root x into root x लिख सकता हूँ, रूट एक्स का मल्टीप्लिकेशन x होता है। अब मैं काट सकता हूँ, इक्वल टू के जो सेम सामने सेम सेम होते हैं वो कट जाते हैं, सिक्सटी एट सिक्सटी एट कट गया, रूट एक्स रूट एक्स कट गया। तब मेरे पास बचा क्या, मेरे पास बचा ये कि इलेवन आ जाएगा इस और, तो eleven is equals to root x, दोनों और स्क्वायर करना पड़ेगा तो x is equals to one two one, तो हमारा आंसर हो जाएगा वन ट्वेंटी वन। ठीक है, अगला सवाल three point zero two square, nine point zero eight square, three, eight point zero three square plus four point zero four square. तो इसको हम तीन ही कंसिडर करेंगे, तो तीन कंसिडर करेंगे तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, इसको हम नाइन कंसिडर करेंगे तो नाइन का स्क्वायर हो जाएगा एटी वन, इसको हम एट कंसिडर करेंगे तो एट का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटी फोर, और इसको हम फोर ही कंसिडर करेंगे तो इसका हो जाएगा square sixteen. Nine plus eighty one कितना हो जाएगा ninety, sixty four plus sixteen कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर और छः सत्तर और दस अस्सी, नाइन्टी प्लस एटी कितना हो जाएगा वन सेवेंटी, तो आपका आंसर हो जाएगा वन सेवेंटी। अगला सवाल three sixty point ninety eight under root में है, eighteen point ninety nine one plus one zero eight two point ninety eight divided by fifty seven point zero seven. हम क्या करेंगे, थ्री सिक्सटी पॉइंट नाइन्टी एट को थ्री सिक्सटी वन कंसिडर करेंगे और अंडर रूट थ्री सिक्सटी वन आएगा तो थ्री सिक्सटी वन किसका स्क्वायर रूट है नाइनटीन का, और ये एटीन पॉइंट नाइन्टी नाइन को भी नाइनटीन ही कंसिडर करेंगे, प्लस one zero eight two point ninety eight को हम वन ज़ीरो एट थ्री कंसिडर करेंगे, divided by fifty seven point zero seven को फिफ्टी सेवन ही कंसिडर कर पाएंगे। अब मुझे नाइनटीन का स्क्वायर पता है, वो है थ्री सिक्सटी वन हो जाएगा ये, और ये डिवीजन करना ही पड़ेगा। फिफ्टी सेवन से पहले वन से फैक्टर चलेगा क्योंकि फिफ्टी सेवन का डबल हो जाता है वन वन फोर, तो यहाँ वन ज़ीरो एट के मुकाबले वन वन फोर नहीं चलेगा। फिफ्टी सेवन चला कट जाएगा तो बच जाएगा fifty one, fifty one five one three बचेगा, फाइव वन थ्री नाइन से ही कटेगा तो ये आ जाएगा नाइनटीन, और three sixty one plus nineteen seventy और एटी, थ्री एटी आपका आंसर बन जाएगा। बड़ा ही आसान था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Ninety four point ninety five into thirteen, <clears throat> यानी नाइन्टी फोर को कंसिडर करेंगे ninety five into thirteen plus under root of thirty five point ninety eight है तो थर्टी सिक्स कंसिडर करेंगे तो स्क्वायर रूट हो जाएगा सिक्स इंटू फोर्टीन पॉइंट नाइन्टी नाइन को फिफ्टी फिफ्टीन कंसिडर करेंगे, फिफ्टी थ्री एज it is रहेगा और under root of question mark की जगह हम एक्स रख देंगे। नाइन्टी फाइव इंटू थर्टीन करने बैठेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन का फाइव यहाँ पे, one carry forward, five one ज़ा फाइव, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और फाइव बत्तीस और एक तैंतीस, तैंतीस का तीन यहाँ पे और बारह, वन टू थ्री फाइव होगा ये मल्टी मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, मल्टीप्लिकेशन की शॉर्ट ट्रिक्स जाननी है तो आपको हमारे चैनल पे वैदिक मैथ्स की बहुत सारी ट्रिक्स है, आप वहाँ जाके कर लो। मैंने भी वहीं से वही ट्रिक का अप्लाई किया है। फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी, फिफ्टी थ्री रूट एक्स। ठीक है, अब ये दोनों एडिशन कितना होगा, ये होगा वन थ्री टू फाइव और डिवाइडेड हो जाएगा फिफ्टी थ्री से, is equals to root x बचेगा। अब फिफ्टी थ्री का दो से मल्टीप्लाई पहले होगा, फिफ्टी थ्री टू सा जाएगा, फिफ्टी टू सा कितना हो जाएगा one zero six, one zero six चला जाएगा तो थर्टी टू में से छः गया तो ट्वेंटी सिक्स बचेगा, two six five, fifty three का टू सिक्स फाइव कितने से फैक्टर जाना चाहिए, फिफ्टी थ्री का टू सिक्स टू सिक्स है तो ये पाँच से ही जाएगा और अप्रोक्सीमेट चलेगा तो हम पाँच ही कंसिडर कर लेंगे। और root x is equal to twenty five तो दोनों और स्क्वायर करेंगे तो x is equal to twenty five का स्क्वायर सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। अगले और आखिरी क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Three thirty three percentage eight sixty five eight fifty six divided by forty nine point ninety five percentage. अब पहले तो ये कैसे निकालें, अब अगर आप तीन, मतलब ये मल्टीप्लिकेशन करने बैठेंगे तो आप तो मूर्ख ही हो, ये चीज़ करनी ही नहीं है। Three hundred thirty three percentage मतलब ये तीन सौ प्रतिशत, प्लस तीस प्रतिशत प्लस तीन प्रतिशत करेंगे तो हो जाएगा थ्री। अब तीन थ्री हंड्रेड परसेंट मतलब इसका तीन गुना छः तिया अठारह का आठ यहाँ पे वन कैरी फॉरवर्ड, पाँच या पंद्रह और एक सोलह यहाँ पे वन कैरी फॉरवर्ड और आठ या चौबीस और एक पच्चीस, टू फाइव सिक्स एट हो जाएगा। अब तीन सौ प्रतिशत ये हो रहा था, तीस प्रतिशत डेफिनेटली इसका टेंथ हो जाएगा, तो ये two fifty six point eight हो जाएगा और उसका तीन प्रतिशत डेफिनेटली इसका भी टेंथ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twenty five point fifty six, twenty five point sixty eight sorry. तो इनका एडिशन हमें करना है, इनका एडिशन क्या आ जाएगा आठ, आठ छः चौदह का चार यहाँ पे वन कैरी फॉरवर्ड, आठ छः चौदह और एक पंद्रह पाँच बीस, ज़ीरो टू कैरी फॉरवर्ड, छः और दो आठ और आठ और पाँच तेरह और दो पंद्रह का पाँच यहाँ पे वन कैरी फॉरवर्ड, पाँच और दो सात और एक आठ और two, two eight five zero point forty eight. अब two eight five zero point forty eight divided by क्या होगा फिफ्टी, तो इसको मैं क्या करूँगा, इसको मैं टू एट फाइव ज़ीरो ही कंसिडर कर लूँगा और डिवाइडेड बाई फिफ्टी, पाँच से कट जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव सेवन ज़ा, ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा फिफ्टी सेवन। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना क्योंकि मैं वहाँ सबसे ज़्यादा एक्टिव मिल जाता हूँ, और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। और मिलते हैं अगले सेशन में। धन्यवाद।